नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 18 अक्टूबर, दिन बुधवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। ऑनलाइन ठगी करने वालों की अब ऐसी होगी पहचान। सरकारी दफ्तरों, स्कूलों से लेकर बैंकों में Navratri के दौरान इतने दिन रहेगी छुट्टी। Bihar के एक्टर PankajTripathi समेत इन कलाकारों को मिला National Award. Bihar की बेटी सबिता महतो ने रचा इतिहास। Aadhar card पर फोटो और पता बदलना होगा आसान। अब चलिए बढ़ते हैं Bihar के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। नौसेना में 10वीं पास के लिए निकली वैकेंसी। नौसेना पोत मरम्मत यार्ड की तरफ से अप्रेंटिसशिप के पदों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। बता दें कि इस वैकेंसी के लिए आवेदन करने की प्रक्रिया 16 अक्टूबर 2023 से शुरू हो गई है। कैंडिडेट्स को यहां ध्यान देना होगा कि जारी आवेदन करने की डेट से लेकर कैंडिडेट्स 30 दिनों तक आवेदन कर सकते हैं। इच्छुक उम्मीदवार जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह official website Indian navy dot N I C dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को 10वीं पास होना अनिवार्य है और साथ ही संबंधित ट्रेड की जानकारी भी होनी चाहिए। वहीं उम्मीदवार की आयु 14 साल से लेकर 21 साल तक होनी चाहिए। ज्यादा जानकारी के लिए उम्मीदवार ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं। Bihar के एक्टर PankajTripathi समेत इन कलाकारों को मिला National Award. दिल्ली के विज्ञान भवन में बीते दिन राष्ट्रपति Draupadi murmu के द्वारा देश के सबसे प्रतिष्ठित अवार्ड्स में से एक नेशनल फिल्म अवार्ड से कई फिल्मी कलाकारों को सम्मानित किया गया, जिसमें आलिया भट्ट, कृति सेनन, अल्लू अर्जुन, अपूर्वा मेहता, PankajTripathi और करण जौहर शामिल है। वहीं इसके अलावा आर माधवन की फिल्म रॉकेटरी द नाम्बी इफेक्ट ने इस साल सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का पुरस्कार जीता है। वहीं अल्लू अर्जुन सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार पाने वाले पहले तेलुगु अभिनेता हैं, जिन्होंने अपनी फिल्म पुष्पा द राइज में अपने प्रदर्शन के लिए यह पुरस्कार पाया। इसके अलावा सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए आलिया भट्ट और कृति सेनन को पुरस्कार देकर सम्मानित किया गया, जो कि उनकी फिल्म गंगूबाई काठियावाड़ी और मिमी के लिए दिया गया है। इसके साथ ही आर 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 ने पूरे 6 अवार्ड अपने नाम किए हैं। अन्य जिन कलाकारों को पुरस्कार से नवाजा गया है उनमें वहीदा रहमान को दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से, Bihar के लाल PankajTripathi को मिमी के लिए सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता का पुरस्कार दिया गया है। इनके साथ भी कई ऐसे कलाकार हैं जिन्हें National Award से सम्मानित किया गया है। सरकारी दफ्तरों, स्कूलों से लेकर बैंकों में Navratri के दौरान इतने दिन रहेगी छुट्टी। 15 अक्टूबर से Navratri की शुरुआत हो चुकी है। वहीं आज Navratri का चौथा दिन है, लेकिन इन सबके बीच लोगों को छुट्टी का बेसब्री से इंतजार रहता है। बता दें कि Bihar सरकार के सार्वजनिक अवकाश के लिस्ट के अनुसार सरकारी दफ्तरों में 21 अक्टूबर यानी कि सप्तमी से छुट्टी की शुरुआत हो जाएगी, जो कि 24 अक्टूबर तक यानी कि दशहरा तक रहेगी। वहीं आरबीआई के अनुसार बैंकों में भी 22 अक्टूबर से लेकर 24 अक्टूबर तक छुट्टी रहेगी, यानी कि बैंकों में 3 दिनों तक छुट्टी मिलने वाली है। इसके अलावा राज्य के सरकारी स्कूलों में प्राथमिक शिक्षा निदेशालय की तरफ से जारी सांकेतिक अवकाश तालिका के अनुसार दुर्गा पूजा की छुट्टी 6 दिनों की होगी, जिसमें एक रविवार भी शामिल है, जिसके तहत सरकारी स्कूलों में छुट्टी की शुरुआत 19 अक्टूबर से होगी और 24 अक्टूबर तक जारी रहेगी।
राष्ट्रपति Draupadi murmu आज पहुंचेंगी Bihar. आज यानी कि 18 अक्टूबर को राष्ट्रपति Draupadi murmu अपने तीन दिवसीय दौरे पर Bihar आने वाली हैं। ऐसे में उनके आगमन को लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। बता दें कि इस दौरान 150 मजिस्ट्रेट, 200 पुलिस अधिकारी और 800 से अधिक जवानों की तैनाती की जाएगी। इसके साथ ही घुड़सवार दल कार्यक्रम स्थल के पास तैनात रहेंगे। मालूम हो कि प्रशासनिक अधिकारियों के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार राष्ट्रपति अपने तीन दिवसीय दौरे पर सबसे पहले Bihar की राजधानी patna के गांधी मैदान में स्थित बापू सभागार में चौथे कृषि रोड मैप का लोकार्पण करेंगी। इसके बाद वापस राजभवन जाएंगी और शाम में श्री हरमंदिर साहिब जाएंगी और अगले दिन 19 अक्टूबर को मोतिहारी केंद्रीय विश्वविद्यालय के दीक्षांत समारोह में जाएंगी। वहां से लौटने के बाद patna एम्स में छात्रों को संबोधित करेंगी। 20 अक्टूबर को गया केंद्रीय विवि के दीक्षांत समारोह में शामिल होंगे। इस दिन उनके महाबोधि मंदिर जाने की भी संभावना है और फिर गया से ही नई दिल्ली के लिए रवाना हो जाएंगी। Bihar में त्योहार के दौरान हथियार लहराना पड़ेगा महंगा। पुलिस मुख्यालय की ओर से आगामी पर्व त्योहारों को देखते हुए Bihar में हथियारों के प्रदर्शन पर सख्ती अपनाने का निर्देश दिया गया है। बता दें कि इस संबंध में मुख्यालय की ओर से सभी जिलों के पुलिस अधीक्षकों को आग्नेयास्त्रों को लेकर निर्धारित गाइडलाइन को सख्ती से पालन करने का निर्देश दिया गया है। मालूम हो कि विधि व्यवस्था के एडीजी संजय सिंह के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि ऐसी घटनाओं पर सोशल मीडिया व अन्य माध्यमों से भी नजर रखी जाएगी। इसके लिए पुलिस मुख्यालय स्थित सोशल मीडिया कोषांग के माध्यम से इनपुट एकत्र किया जाएगा। वहीं जिलों में पुलिस प्रशासन को स्थानीय स्तर पर भी खुफिया जानकारी जुटाने का निर्देश दिया गया है। उन्होंने कहा कि हर हाल में इस प्रवृत्ति पर रोक लगनी चाहिए। बता दें कि अब इन घटनाओं पर रोक लगाने के लिए निरोधात्मक कार्रवाई का प्रावधान किया गया है। अब घटना होने पर थानाध्यक्ष स्वयं घटनाओं का सत्यापन करते हुए एफआईआर दर्ज कर लाइसेंस को रद्द या निलंबित करने के लिए प्रस्ताव भेजेंगे। ऑनलाइन ठगी करने वालों की अब ऐसी होगी पहचान। Bihar में साइबर अपराध से जुड़े मामलों में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है। ऐसे में इन पर लगाम लगाने के लिए साइबर थाना की भी स्थापना की गई है, जिसमें 24 घंटे Bihar आर्थिक अपराध इकाई की निगरानी में कर्मी के द्वारा काम किया जा रहा। वहीं बीते दिन Bihar पुलिस उप महानिरीक्षक आर्थिक अपराध इकाई मानवजीत सिंह ढिल्लों के द्वारा प्रेस वार्ता आयोजित कर यह जानकारी दी गई है कि Bihar में साइबर संबंधित मामलों में कार्रवाई साइबर टीम की काफी बढ़ी है, लेकिन अब इसको और बल देने के लिए साइबर डोमेन और साइबर लेबोरेटरी खोले जा रहे हैं, जिसकी मदद से साइबर ठगी की अपराध शैली को समझकर उस पर त्वरित कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने बताया कि बीते वर्ष 2022 में मिले सीसीपीडब्ल्यूसी योजना के तहत राज्य सरकार से मिले अनुदान के पौने तीन करोड़ रुपए से साइबर फॉरेंसिक लैब की स्थापना की जाएगी। मुख्यमंत्री पोशाक योजना के तहत मिलती है इतनी राशि। राज्य की लड़कियों को पोशाक न होने के कारण विद्यालय जाने में परेशानी न हो, इसको लेकर Bihar के सरकारी स्कूलों में पढ़ रही कक्षा एक से बारह तक की लड़कियों को पोशाक खरीदने के लिए सरकार द्वारा मुख्यमंत्री पोशाक योजना के तहत छात्राओं को एक निर्धारित राशि उपलब्ध करवाई जाती है ताकि वे उन पैसों से अपने लिए स्कूल की पोशाक प्रबंध कर सके। बता दें कि इस योजना के तहत कक्षा एक से दो तक के छात्राओं को सरकार की ओर से छह सौ रुपए दिए जाते हैं, तो वहीं कक्षा तीन से पाँच तक के छात्राओं को सात सौ रुपए, कक्षा छह से आठ तक के छात्राओं को एक हजार रुपए और कक्षा नौ से बारह तक के छात्राओं को पंद्रह सौ रुपए सरकार की ओर से दिए जाते हैं। हालांकि इस योजना का लाभ लेने के लिए कुछ पात्रता भी निर्धारित की गई है, जिसके तहत स्कूलों में छात्रों की उपस्थिति कम से कम पचहत्तर प्रतिशत होनी अनिवार्य है। वहीं इस योजना का लाभ लेने के लिए जिन जरूरी दस्तावेजों की जरूरत पड़ती है उनमें आधार संख्या, फोटो, बैंक डिटेल, जाति एवं आवासीय प्रमाण पत्र और पिछले वर्ग का उत्तीर्ण प्रमाण पत्र शामिल है। जो छात्रा इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं वह अपने स्कूल के प्रधानाध्यापक द्वारा डाटा मेधा सॉफ्ट पोर्टल पर भरे। Aadhar card पर फोटो और पता बदलना होगा आसान। क्या आप भी उन लोगों में से हैं जो अपने Aadhar card पर अपनी तस्वीर या अपना पता बदलवाना चाहते हैं? तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि सरकार की ओर से 14 दिसंबर 2023 तक इन कामों को करने के लिए सुविधा बिल्कुल फ्री में दी जा रही है। इसके बाद आधार अपडेट कराने के लिए आपको पैसे देने होंगे। बता दें कि सरकार की ओर से दी गई इस सुविधा के अंतर्गत आप 14 दिसंबर 2023 तक आप अपना नाम, पता, जन्म तिथि, आयु, लिंग, मोबाइल नंबर और ईमेल पता जैसे जानकारी अपडेट करा सकते हैं। ये सभी अपडेट आपको ऑनलाइन ही करने होंगे। इसके अलावा रेटिना स्कैन, फिंगरप्रिंट और फोटोग्राफ को अपडेट करने के लिए आधार नामांकन केंद्रों पर जाना होगा, लेकिन फोटो अपडेट करवाने के लिए आपको किसी तरह का कोई अन्य दस्तावेज नहीं देना होगा। Bihar के पर्यटन में आज हम बात करेंगे बक्सर किला के बारे में। बक्सर किला भारत के Bihar राज्य के बक्सर में स्थित एक किला है। किले की स्थापना राजा रुद्रदेव ने एक हजार चौवन में की थी। बक्सर किला भारत के Bihar राज्य के बक्सर में गंगा नदी के तट पर स्थित है। उन्नीस सौ छब्बीस उन्नीस सौ सत्ताईस के दौरान नदी तट पर हुई खुदाई के दौरान उन्हें प्रारंभिक ब्राह्मी लिपि में शिलालेखों वाली दो मुहरें मिली, जो तीसरी शताब्दी और चौथी शताब्दी की थी, जिससे पता चलता है कि किला काफी प्राचीन है। अठारह सौ बारह में फ्रांसिस बुकानन ने किले का दौरा किया। उन्होंने कहा कि किले का केवल दक्षिणी भाग और बुर्ज ही खड़े हैं। उन्होंने यह भी उल्लेख किया कि किले में एक भूमिगत मार्ग था जिसमें प्राचीन छवियां थी और उस स्थान को पाताल गंगा के नाम से जाना जाता है। अठारह सौ इकहत्तर अठारह सौ बहत्तर में अलेक्जेंडर कनिंघम ने किले का दौरा किया। उन्होंने कहा कि उन्हें वहां कोई ऐतिहासिक कलाकृतियां नहीं मिली और यह भी कहा कि यह विशुद्ध रूप से ब्राह्मणवादी स्थल या और इसमें पुरातात्विक रुचि का कुछ भी नहीं था। इस किले की पुरातत्व संरचना इसके गौरवशाली अतीत को परिभाषित करती है। यह निश्चित रूप से प्राचीन प्रेमियों के घूमने की अच्छी जगह है। Navratri में चल रही शिक्षकों की आवासीय ट्रेनिंग को किया गया रद्द। सोलह अक्टूबर से राज्य में शिक्षकों की आवासीय ट्रेनिंग की शुरुआत हुई थी, जो कि इक्कीस अक्टूबर तक चलने वाली थी, जिसका शिक्षकों के द्वारा जमकर विरोध किया जा रहा था और कहा जा रहा था कि आवासीय ट्रेनिंग के नाम पर हिंदू धर्म के शिक्षकों को परेशान किया जा रहा। वहीं अब शिक्षा विभाग की ओर से इस आदेश को रद्द कर दिया गया है।
बता दें कि इस संबंध में शिक्षा विभाग के द्वारा एक पत्र जारी किया गया है, जिसमें लिखा गया है कि राज्य के सभी स्तर के प्रशिक्षण जो दिनांक 16 अक्टूबर 2023 से 21 अक्टूबर 2023 तक प्रशिक्षण संस्थानों में संचालित है, निर्देशानुसार दिनांक 17 अक्टूबर 2023 से अपरिहार्य कारणों से स्थगित किया जाता है। उक्त चरण के सभी प्रशिक्षकों का प्रशिक्षण चर्या अधूरा माना जाएगा। इसको पूर्ण करने हेतु बाद में आदेश निर्गत किया जाएगा। मालूम हो कि शिक्षकों की ओर से विभाग को इस आदेश को वापस लेने के लिए 48 घंटे का अल्टीमेटम भी दिया गया था और कहा गया था कि इसके खिलाफ बड़ा आंदोलन किया जाएगा। Bihar की बेटी सबिता महतो ने रचा इतिहास। आज के समय में Bihar की बेटियां भी सभी क्षेत्रों में अपना परचम लहराने का काम कर रही हैं। इसी कड़ी में अब Bihar की एक और बेटी ने इतिहास रचने का काम किया है। हम बात कर रहे हैं Bihar के छपरा जिले की सबिता महतो के बारे में, जिन्होंने दुनिया की सबसे ऊंची सड़क उमलिंग ला दर्रे लद्दाख, जिसकी ऊंचाई 19,300 फीट है, पर साइकिल की मदद से फतह हासिल किया है। बता दें कि वो ऐसा करने वाली दुनिया की पहली महिला बन गई हैं। उन्होंने मनाली से 570 किलोमीटर की दूरी तय कर पैदल उमलिंग ला तक का सफर किया। इसके साथ ही उनके नाम पर एक और रिकॉर्ड दिल्ली से उमलिंग ला तक साइकिल चलाकर जाने वाली पहली महिला का भी खिताब जुड़ गया है। सबिता महतो ने साइकिल से तैंतीस हजार किलोमीटर से ज्यादा दूरी तय कर कई रिकॉर्ड बनाए हैं। इस दौरान उन्होंने ऊंचाई वाले नौ दर्रे और बारह चोटियों पर पहुंची हैं। सिपाही भर्ती परीक्षा पेपर लीक मामले में ईओयू की रडार पर कई कोचिंग संस्थान। Bihar में एक अक्टूबर को आयोजित हुई Bihar सिपाही भर्ती परीक्षा का पेपर लीक मामले में ईओयू के द्वारा लगातार जांच पड़ताल किया जा रहा है। अब इसी कड़ी में ईओयू को जांच के दौरान इन सभी मामलों में कोचिंग संस्थानों की मिली भगत की जानकारी मिली है। ऐसे में अब ईओयू की रडार पर कोचिंग संस्थान भी आ चुके हैं। इस बारे में Bihar आर्थिक अपराध इकाई के साइबर टीम उप महानिरीक्षक मानवजीत सिंह ढिल्लों के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि इस मामले की जांच पड़ताल जारी है। इसके लिए एक विशेष टीम का भी गठन किया गया है। वहीं अब तक इससे जुड़े कुल चौहत्तर मामले दर्ज भी किए गए हैं और इन सब के अलावा मुख्यालय स्तर से जारी किए गए एक हेल्पलाइन नंबर पर भी काफी सूचनाएं मिल रही हैं। इस मामले में अब तक जितने भी इलेक्ट्रॉनिक सामान और सबूत मिले हैं उनकी साइबर फॉरेंसिक लैब में जांच की जा रही और अब कोचिंग संस्थानों की भी जांच की जा रही है। Bihar में राज्य कर्मियों को आज से मिलने लगेगी सैलरी। Bihar सरकार की ओर से दशहरा से पहले सरकारी कर्मियों को सैलरी देने का निर्देश जारी कर दिया गया है। बता दें कि इस संबंध में वित्त विभाग की तरफ से आदेश जारी कर दिया गया है। ऐसे में अब आज से ही सरकारी कर्मियों को अक्टूबर महीने की सैलरी मिलने की शुरुआत हो जाएगी। मालूम हो कि Bihar सरकार की ओर से सरकारी कर्मियों को यह राहत दुर्गा पूजा को देखते हुए दिया गया है। बता दें कि वित्त विभाग की ओर से जारी आदेश में कहा गया है कि राज्य सरकार के वैसे कर्मी जिनके वेतन की निकासी स्थापना विपत्र से की जाती है, उनको संबंधित माह के अंतिम कार्य दिवस पर वेतन का भुगतान तय है। ऐसे में अब सरकार के इस फैसले से राज्य कर्मियों में जश्न का माहौल है।
शीतकालीन सत्र के पांच बैठकों में ये काम होंगे पूरे। Bihar विधानसभा के द्वारा बीते सोमवार को शीतकालीन सत्र की तारीखों का ऐलान कर दिया गया था, जिसके तहत सत्र की शुरुआत 6 नवंबर से होगी, जो कि 10 नवंबर तक चलेगी। बता दें कि इस बात की जानकारी संसदीय कार्य विभाग के द्वारा दी गई है। ऐसे में पांच दिनों तक चलने वाले शीतकालीन सत्र में कुल पांच बैठकें आयोजित की जाएंगी, जिसमें से बैठक के पहले दिन यानी कि 6 नवंबर को द्वितीय अनुपूरक बजट पेश किया जाएगा और फिर उसके बाद शीतकालीन सत्र के दूसरे दिन और तीसरे दिन यानी कि सात और आठ नवंबर को विधानसभा में राजकीय विधेयक पेश होगा। सत्र के चौथे दिन यानी कि 9 नवंबर को 2023-24 के द्वितीय अनुपूरक व्यय विवरणी पर वाद विवाद, मतदान और इससे संबंधित विनियोग विधेयक पास किया जाएगा और फिर सत्र के आखिरी दिन यानी कि 10 नवंबर को गैर सरकारी सदस्यों के कार्य पूरे किए जाएंगे। मालूम हो कि जाति गणना की रिपोर्ट जारी होने के बाद का यह शीतकालीन सत्र काफी अहम माना जा रहा है। प्रदेश में सुबह सुबह धुंध छाए रहने की संभावना। Bihar में मौसम का मिजाज लगातार बदल रहा है। बदलते हालात के बीच में अब प्रदेश में ठंड की दस्तक शुरू हो गई है। प्रदेश में अब सुबह सुबह लोगों को हल्की हल्की ठंड लगने लगी है। उत्तर, दक्षिण, पश्चिम और दक्षिण Bihar में कुछ स्थानों पर छिटपुट बारिश का अनुमान लगाया गया है। सोमवार को राजधानी patna के कुछ इलाकों में हल्की बूंदाबांदी दर्ज की गई थी। मौसमविदों की माने तो एक हफ्ते में प्रदेश के शहरों और ग्रामीण इलाकों में पछुआ हवा का प्रभाव बढ़ने वाला है, जिससे प्रदेश में खासकर न्यूनतम तापमान में कमी देखने को मिलेगी। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार प्रदेश की हवा में नमी बढ़ेगी। सुबह और शाम को लोगों को हल्की सिहरन जैसी स्थिति देखने को मिलेगी। हालांकि राजधानी patna के साथ ही प्रदेश का मौसम शुष्क बना रहेगा। दिन में लोगों को धूप से परेशानी हो सकती है, लेकिन सुबह शाम उन्हें हल्की ठंड का एहसास होगा। हालांकि अठारह अक्टूबर और उन्नीस अक्टूबर को लेकर जारी अपडेट में यह बताया गया है कि मौसम का मिजाज पूरी तरह से शुष्क बना रहेगा। यही स्थिति अगले एक सप्ताह तक रहने की संभावना है। Bihar शिक्षक बहाली का रिजल्ट हुआ जारी। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जिन्होंने Bihar लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित Bihar शिक्षक भर्ती परीक्षा में भाग लिया था तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बीते दिन Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा उच्च माध्यमिक का रिजल्ट जारी कर दिया गया है, जिसमें सबसे पहले खबर लिखे जाने तक हिंदी विषय का रिजल्ट जारी किया गया था। वहीं अन्य विषयों का रिजल्ट धीरे धीरे जारी किया जा रहा। ऐसे में वो परीक्षार्थी जिन्होंने हिंदी विषय का परीक्षा दिया था वो अपना रिजल्ट बीपीएससी की आधिकारिक website H T T P S colon slash slash W W W dot B P S C dot B I H dot N I C dot in slash पर जाकर देख सकते हैं। बता दें कि जारी किए गए रिजल्ट के अनुसार हिंदी विषय के लिए कुल तीन हजार दो सौ इक्कीस पद के लिए सिर्फ पाँच सौ पच्चीस अभ्यर्थी पास हुए हैं। वहीं जो भी परीक्षार्थी पास हुए हैं उनका जिला आवंटन भी कर दिया गया है। जमीन या प्रॉपर्टी से जुड़े नियम में होने वाले हैं बड़े बदलाव। अगर आपने भी कोई प्रॉपर्टी या घर लोन पर लिया है तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि दरअसल आरबीआई की ओर से होम लोन देने वाले बैंकों और नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनियों के लिए एक नया आदेश जारी किया गया है, जिसके तहत आरबीआई की ओर से यह निर्देश दिया गया है कि बैंक या एनबीएफसी को होम लोन की पूरी रकम चुकाने के 30 दिनों के अंदर ग्राहक को उसके प्रॉपर्टी के कागज लौटाने होंगे। ऐसे में अगर ग्राहकों को 30 दिनों के अंदर प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट नहीं मिलते हैं तो बैंक या एनबीएफसी पर रोज के पांच हजार रुपए तक जुर्माना लगाया जा सकता है। बता दें कि आरबीआई की ओर से कहा गया है कि फुल रीपेमेंट प्राप्त करने और लोन अकाउंट बंद करने पर सभी चल और अचल संपत्ति दस्तावेजों को जारी करना आवश्यक है। मालूम हो कि आरबीआई की ओर से यह निर्देश बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट उन्नीस सौ उनचास की धारा 21, 35 ए और 56, भारतीय रिजर्व बैंक एक्ट उन्नीस सौ चौंतीस की धारा 45 जे ए और 45 एल और नेशनल हाउसिंग बैंक एक्ट उन्नीस सौ सत्तासी की धारा 30 ए के तहत जारी की गई है। सिमुलतल्ला आवासीय विद्यालय के ग्यारहवीं में नामांकन लेने के लिए आयोजित हुई परीक्षा का आंसर की जारी। अगर आप भी उनमें से हैं जिन्होंने सिमुलतल्ला आवासीय विद्यालय jamui के कक्षा ग्यारहवीं में नामांकन लेने के लिए आयोजित हुए प्रवेश परीक्षा 2023 में शामिल हुए थे, तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि Bihar विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा इस परीक्षा का आंसर की जारी कर दिया गया है। ऐसे में अगर किसी परीक्षार्थी को जारी किए गए आंसर की के संबंध में यदि कोई आपत्ति है तो वो website H T T P S colon slash slash S I M U dot C B T exam portal dot in पर अपने रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड की मदद से दिनांक 19 अक्टूबर 2023 की संध्या 5 बजे तक साक्ष्य सहित अपना आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। बता दें कि आंसर की के संबंध में आपत्ति सिर्फ ऑनलाइन माध्यम से ही स्वीकार किए जाएंगे। निर्धारित अवधि के बाद एवं अन्य माध्यम से प्राप्त आपत्तियों पर कोई विचार नहीं किया जाएगा। लालू की बेल, जाति गणना और इंडिया गठबंधन में सीट शेयरिंग पर तेजस्वी यादव का बयान। बीते दिन Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा बीजेपी के जातीय आंकड़े पर उठाए गए सवाल का जवाब देते हुए कहा गया कि अगर बीजेपी को नाराजगी है तो वो केंद्र में जनगणना करवा ले, वो सिर्फ भ्रम फैलाने का काम करते हैं, उनमें बेचैनी बढ़ गई है। पीएम मोदी अगले साल भी Bihar में कुछ नहीं बदलने वाले। इसके साथ ही इंडिया गठबंधन में सीट शेयरिंग पर उन्होंने कहा कि इसमें Bihar में कोई दिक्कत नहीं है। जब विधानसभा में दिक्कत नहीं हुई तो अब क्या होगी, दिक्कत में वहां होगी जो दूसरे जगह से उठाकर ले गए हैं। गिरिराज सिंह की बातों को गंभीरता से मत लीजिए, वो बस पीएम मोदी को खुश करने के लिए बोलते रहते हैं। इसके साथ ही उन्होंने लालू यादव के बेल पर कहा कि बीजेपी बौखला गई है, यही वजह है कि वे लालू की बेल को कैंसिल कराना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि सीबीआई के पास कुछ नया हो तो कोई बात हो, मेरा बेल कैंसिल करवाने भी सीबीआई आई थी, लेकिन मेरे मामले में क्या हुआ ये सभी जानते हैं। Bihar सरकार और सीएम नीतीश पर सम्राट चौधरी ने बोला हमला। बीते दिन Bihar बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा Bihar सरकार और Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर जोरदार हमला बोलते हुए कहा गया है कि 2024 में एक बार फिर से नरेंद्र मोदी की सरकार बनेगी और हम पलटू सरकार को उखाड़ फेंकेंगे। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार पलटी मारने वाले मुख्यमंत्री हैं जो हमेशा पलटी मारते रहते हैं और आगे भी मारेंगे। वो अपने ही कानून को रोज बदलते रहते हैं।
महागठबंधन Bihar को लूटने वाला गठबंधन है। पीएम मोदी Bihar में 11 जगह पर एयरपोर्ट बनाना चाहते हैं, लेकिन नीतीश कुमार के पास जमीन नहीं है। वो एम्स के निर्माण के लिए भी जमीन नहीं दे रहे हैं। वो Bihar के लोगों को रोजगार देना भी नहीं चाहते। ऐसे में वो मुख्यमंत्री क्यों बने हुए हैं? उनकी मुख्यमंत्री को पद छोड़ देना चाहिए। उन्होंने कहा कि जहां जहां बीजेपी की सरकार है वहां विकास कार्य हो रहा है। दो हजार चौबीस में चालीस चालीस सीटें जीतकर फिर से केंद्र में नरेंद्र मोदी की सरकार बनाएंगे। जब Bihar में नरेंद्र मोदी और डबल इंजन की सरकार बनेगी तभी Bihar बदल सकता है। विश्व कप 2023 में पाकिस्तान की वापसी पर सौरव गांगुली का बयान। बीते शनिवार को अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में भारत और पाकिस्तान के बीच हुए मुकाबले में भारत ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया। पाकिस्तान ने पहले बल्लेबाजी करते हुए भारत को एक सौ बानवे रन का लक्ष्य दिया, जिसका पीछा करते हुए भारतीय टीम के द्वारा सात विकेट खोकर तीस दशमलव तीन ओवर में लक्ष्य को हासिल कर लिया गया। इसी के साथ भारत ने पाकिस्तान को हराते हुए विश्व कप में जीत की हैट्रिक लगाई। वहीं भारत के पूर्व कप्तान सौरव गांगुली के द्वारा टाइम्स now से बातचीत करते हुए यह कहा गया है कि टीम इंडिया के हाथों से पाकिस्तान को मिली हार के बाद उनके लिए आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 में वापसी करना मुश्किल होगा। उन्होंने कहा कि उनके समय में पाकिस्तान की टीम बिल्कुल अलग हुआ करती थी। ये टीम उस तरह को नहीं है जिसके खिलाफ सौरव खेला करते थे। मेन इन ग्रीन की ये टीम बल्लेबाजी के दौरान दबाव नहीं झेल सकती। ऐसे में उनके लिए टूर्नामेंट में वापसी करना मुश्किल होगा। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। पहली हिमालय कार रैली को उन्नीस सौ अस्सी में मुंबई के ब्रेबोर्न स्टेडियम से हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। भारत और पाकिस्तान आणविक खतरे रोकने के लिए उन्नीस सौ अंठानवे में सहमत हुए। कुख्यात चंदन तस्कर वीरप्पन दो हज़ार चार को मारा गया। उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री मायावती ने दो हज़ार आठ में रायबरेली की रेल कोच फैक्ट्री के लिए एक सौ नवासी दशमलव दो पाँच करोड़ एकड़ भूमि रेल मंत्रालय को वापस की। हिंदी फिल्मों के प्रसिद्ध अभिनेता ओम पुरी का जन्म उन्नीस सौ पचास में हुआ। उत्तर प्रदेश एवं उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री नारायण दत्त तिवारी का जन्म उन्नीस सौ पच्चीस में हुआ। भारतीय इस्लामी टेलीविजन वादी और इस्लामी उपदेशक जाकिर नाइक का जन्म अठारह अक्टूबर उन्नीस सौ पैंसठ को हुआ था। भारत के प्रमुख क्रांतिकारियों में से एक रामकृष्ण खत्री का निधन उन्नीस सौ छियानवे में हुआ। प्रसिद्ध तेलुगु साहित्यकार विश्वनाथ सत्यनारायण का निधन उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ। वायरल में आज हम बात करेंगे डिजिटल इंडिया मिशन के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे डिजिटल इंडिया मिशन के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि संज्ञान में लाया गया है कि ministry of electronics and IT की कोई तमिलनाडु में डिजिटल इंडिया मिशन के नाम पर लोगों को नौकरी के ऑफर दे रहा है और प्रशिक्षण के लिए पैसे जमा करने के लिए कह रहा। इन पत्रों में भ्रामक रूप से डिजिटल इंडिया का लोगो और टैगलाइन समान है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि कृपया ध्यान दें कि एमईआईटीवाई या डिजिटल इंडिया कॉरपोरेशन जनता से ऐसे किसी फंड की मांग नहीं करता है। ये दस्तावेज नकली हैं और लोगों को गुमराह करने और धोखा देने के लिए इस्तेमाल किए जा रहे हैं। प्रमाणिक वित्तीय घोषणाओं के लिए हमेशा प्रमाणिक डिजिटल इंडिया या एमईआईटी वेबसाइट देखें।
अब आपका व्हाट्सएप अकाउंट इस फीचर की मदद से होगा और सिक्योर। व्हाट्सएप की ओर से एक नया फीचर जारी किया गया है, जिसकी मदद से अब आपका व्हाट्सएप और भी ज्यादा सिक्योर हो जाएगा। इस फीचर का नाम पास की फीचर है। दरअसल इस फीचर की मदद से आप फिंगरप्रिंट, फेस और पिन के जरिए अपने व्हाट्सएप अकाउंट में लॉगिन कर सकेंगे। इसको लेकर व्हाट्सएप की ओर से ट्वीट कर जानकारी देते हुए कहा गया है कि एंड्रॉइड यूजर्स अब पास की फीचर्स के जरिए पिन, फिंगरप्रिंट और फेस अनलॉक की मदद से अकाउंट में लॉगिन कर सकते हैं। आपको वेरिफिकेशन कोड डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इससे आपका अकाउंट भी सुरक्षित रहेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि व्हाट्सएप से पहले गूगल और एप्पल ने पासकी फीचर को रोल आउट किया था। पासकी का इस्तेमाल करने के लिए आप बस अपने डिवाइस को अनलॉक करने के लिए फिंगरप्रिंट, फेस स्कैन या पिन का इस्तेमाल करते हैं और वे पासवर्ड की तुलना में चालीस प्रतिशत फास्ट होते हैं और एक प्रकार की क्रिप्टोग्राफी पर भरोसा करते हैं जो उन्हें अधिक सुरक्षित बनाता है। बता दें कि फिलहाल इस फीचर को एंड्रॉयड यूजर्स के लिए पेश किया गया है। व्हाट्सएप जल्द ही इस फीचर को आईओएस यूजर्स के लिए भी उपलब्ध कराएगा। परिवहन विभाग ने आठ डीलरों की यूजर आईडी की ब्लॉक। परिवहन विभाग मुख्यालय द्वारा जिला परिवहन पदाधिकारी की अनुशंसा पर आठ डीलरों पर कार्रवाई करते हुए उनके यूजर आईडी और पासवर्ड को ब्लॉक कर दिया गया है, जिन्होंने काफी संख्या में वाहनों में हाई सिक्योरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट नहीं लगाए थे या लगाने के बाद पोर्टल पर अपलोड नहीं किए थे। बता दें कि इस वजह से वाहन मालिकों को निबंधन कार्ड मिलने में देरी हो रही थी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य परिवहन आयुक्त डॉक्टर आशिमा जैन के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार विभाग की ओर से जिन आठ डीलरों पर कार्रवाई की गई है उनमें Bihar की राजधानी patna जिले के Sanskar automobiles, Kushan tractor, Shri Vats e motors, Satya enterprises, Mangalam motors private limited, Kala Hanu Bothra trading private limited, Raj enterprises और राजश्री ऑटोमोबाइल्स शामिल है। ऐसे में अब इन वाहन डीलरों का यूजर आईडी और पासवर्ड तभी अनब्लॉक किया जाएगा जब इनके द्वारा लंबित एचएसआरपी के मामले का निपटारा कर दिया जाएगा। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, Bihar स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में केंद्र सरकार ने किस बैंक के चेयरमैन के कार्यकाल का एक वर्ष बढ़ा दिया? Option A State Bank of India, option B HDFC, option C Bank of India, option D Yes Bank. इसका सही उत्तर है option A State Bank of India. अगला सवाल, हाल ही में किसे जलवायु परिवर्तन के लिए स्पिनोजा पुरस्कार मिला है? Option A Shri Duni Chand, option B doctor Manum Sharma, option C doctor Jyotiya Gupta, option D Namrata Sharma. इसका सही उत्तर है option C doctor Jyotika Gupta. अगला सवाल, Bihar के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? Option A Bhola Pawan Shastri, option B Krishna Vallabh Sahay, option D Shri Krishna Singh, option D Deep Narayan Singh.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी श्री कृष्णा सिंह। अगला सवाल, Bihar का उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? Option A vaishali, option B patna, option C Bhagalpur, option D nalanda. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी patna. अगला सवाल, Bihar का इलेक्ट्रॉनिक सिटी किसे कहा जाता है? Option A vaishali, option B patna, option C Hajipur, option D munger. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी हाजीपुर। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है मोहम्मद फहीम, श्वेता रॉय, रविशंकर, पार्वती रॉय, मोहम्मद अफजल मंसूरी, जैसिका सिंह गुप्ता, पंकज, सिद्धार्थ कुमार, गोनर शर्मा, तबरेज आलम, अनवर करीम खान, मोहम्मद सकीर हुसैन, रमन, वेद प्रकाश सिंह, रानी कुमारी, बाबूलाल मरांडी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में सुबह सुबह ठंड लग रही है या नहीं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।